Hello students, today I am going to teach you Hindi subject Hindi subject, open your Hindi textbook Open your first chapter, याता यात, चित्रपाट उसमें क्या लिखा है? चित्र रेकर फुलो के माप की सुची बनाई और चित्र है नहीं, ऐसी फुलो की सुची बनाई अब भी ये चित्र का मैं पुड़ा वणन करके दिखाती हूँ आपको अच्छा से आपको ध्यान से सुनना है और समझना है ये याता यात के साधन और वगीचे का चित्र है चित्र में याता यात के क्या दिये गए है? साधन दिये गए है यादायाद याने हम एक प्लेस से दूसरी प्लेस पर ट्रावेलिंग करते है ना जिससे उसको यादायाद के साधन बोलते हैं जैसे के साइकल, स्कूटर, मौटर कार, रिक्षा, बस, रेल, नौका, जहाज, हेलिकॉप्टर और हवाई जार्ज ये सारे क्या है यादायाद के स साधन है बगीचे का द्रश्य भी साथ में जूड़ा हुआ है देख रहे है आप गार्डन दिख रहे हो गार्डन का जो गार्डन एरिया है वो भी उसमें साथ अटेच किया हुआ है बगीचे में क्या दिख रहे है आपको बगीचे में कौँसे कौँसे फ्लावर है चित्र देखकर यातायात के सादोनों की सुच्ची बनाई है यह जो यातायात है ना इस उन यातायात के सादोनों के नाम बताई है जो चित्र में नहीं है देखो यहां पर यह जो दूसरा पिच्चर दिया ना उसमें हमें यातायात के सादोनों जीतने भी उस पिच्चर में आपने जीन यातायाद के साध्धनों के नाम लिखे, उन्हें नीचे दी गई तालिका में वर्गी कुलूत कीजिए, अब कौन से साध्धन होते हैं, जैसे के दो पहिये वाले कौन से होते हैं, साइकल, स्कूटर, तांगा, बेल गाडी, फिर दिन पहिये वाले कौन से होते है रिक्षा, फिर next 4 परिये वाले कौन से होते हैं यानि कि 4 विल होते हैं ना, मौर्टरकार, ऊड़ गाड़ी, 4 से अधिक परिये वाले, बस, रेल, उसमें 4 से ज़्यादा और विल्स होते हैं, सडक पर चलने वाले याता-यात के साधन, सड़क पर कौन से यातायात के साधन चलते हैं जैसे के साइकल, डिक्षNew, स्कूटर, बस, तांगा, vertical car, bell गाड़ी, good गाड़ी, हवा में उड़ने वाले यातायात के साधन. हेलिकॉप्टर, हवाई जाज, पानी में चलने वाले यातायात के साधन. Now, Nahaj, आपने देख रहे हैं न पानी में काहन से याता, याद के साधन जाता है, Nahaj, दायर कि हवा में काहन से उठते हैं, हलीकोप्तर, हवाई, जाज आपने देखे होंगे ना Υीट में आयो अब बढ़े हो गए थोड़े तो आपने देखे ही होंगे. यह सारे क्या है याता-यात के साधन, याता-यात के साधन यानि उसका मतलब क्या होता है जो एक प्लेस से दूसरी प्लेस पर जाने के लिए हमें use come use करते हैं ये पेश में कौन से question दिये, ये question में आपको workbook में भी दिये हुए, ये workbook में आपको answer के साथ लिखाऊंगे